Hello and welcome to TV का PATAKA. यहाँ पर हम आपको देते हैं सीरियल गुम hai kisi ke pyaar से जुड़ी हर अपडेट। दोस्तों, सीरियल गुम hai kisi ke pyaar mein में अब आएगा बहुत ही बड़ा ट्विस्ट, जहाँ पर अब यहाँ पे ashmita दिखाने वाली है savi को surekha का असली सच। सामने आने वाला है surekha का घिनौना चेहरा, जिसके बाद savi उठाएगी सबसे बड़ा कदम। क्या कुछ होने वाला है, चलिए हम आपको पूरी खबर बताएंगे इस रिपोर्ट में। लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब, आप ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी आप ज़रूर दबा दें। दोस्तों, सीरियल गुम hai kisi ke pyaar mein में ashmita से savi ने बड़ा सवाल पूछ लिया है। उसने ये पूछ लिया है कि आखिर ऐसा क्या हुआ था जो ईशा मैम को अपने बच्चे को छोड़कर इस घर से जाना पड़ा। ऐसा क्या हो गया था, कौन सी आफत आ गई थी। अब यहाँ पर ऐसे में ashmita जो है वो बताने वाली है savi को कि कितनी घिनौनी औरत है surekha। जी हाँ, ashmita बताएगी कि surekha और यशवंत के कोई भी औलाद नहीं थी और उनकी नज़र हमेशा से ईशान पर थी। वो ईशान को अपना बेटा मानती थी और वो हमेशा से ये चाहती थी कि किसी भी तरीके से इस घर से निकल जाए ईशा, और इसीलिए उसने ये पूरी की पूरी चाल जो है वो रची। जानबूझकर ईशा को इतना परेशान कर दिया कि ईशा ये घर छोड़ने पर मजबूर हो गई। ईशा के माँ-बाप बहुत गरीब थे और उनके पास खाने तक के पैसे नहीं थे। उनकी हालत ऐसी थी कि वो अगर पैसे नहीं कमा पाते, अगर उनके घर में पैसे नहीं आते तो उनको खाने को भी नहीं मिलता। और ऐसे में ईशा ने मजबूरी में अपने माँ-बाप के लिए इस घर को छोड़ा। वो अपने साथ ईशान को लेकर जाना चाहती थी, लेकिन ईशान को रोक लिया surekha ने, उसको नहीं जाने दिया। और कभी भी surekha ने ईशान को ये बात ही नहीं बताई कि surekha ने ईशान को रोका। ईशा तो अपने बेटे को अपने साथ लेकर जाना चाहती थी, लेकिन surekha ने जानबूझकर यशवंत राव के कान भरे और ये कहा कि ये बच्चा मेरे पास ही रहेगा और मैं इसको माँ बनकर पालूंगी। और बचपन से लेकर आज तक ईशान के कानों में जहर घोलने का ही काम करा है surekha ने ईशा के खिलाफ। उसने हमेशा यही सब करा, जिस वजह से हमेशा घर में ईशा के नाम को ही बैन लगा दिया गया, क्योंकि ईशा का नाम लेने का मतलब है ईशान को गुस्सा आना, जो कि तुमने अभी देख ही लिया है। वेल, दोस्तों, अब यहाँ पर savi समझ चुकी है कि कितनी बुरी है surekha, और ऐसे में कहीं ना कहीं अब savi surekha का पर्दाफाश करेगी ईशान के सामने, बताएगी उसको surekha का काला सच, वो सच जो 20 साल पहले surekha ने ईशान से छुपा लिया था। तो क्या savi ईशान और ईशा को मिला देगी? क्या लगता है आपको? हमें कमेंट्स में आप ज़रूर लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।